Hello friends, welcome to study pre questions. इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे झारखंड के दो महत्वपूर्ण त्यौहार हल पुनहिया और रोहिणी, जिससे कि बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये दोनों ही टॉपिक आपको बुक में जल्दी नहीं मिलता है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हल पुनहिया, यह माघ महीने के पहले दिन को हल पुनहिया या अखैन जतरा के नाम से जाना जाता है। क्या होता है कि जैसे ही ठंड में कमी आती है यह त्यौहार मनाया जाता है और इसमें एक जतरा यानी कि मेले का भी आयोजन होता है, जिसमें खेत बाड़ी से संबंधित जितने भी औजार होते हैं वो इस मेले में मिलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इस दिन को खेतों की जुताई की शुरुआत करने के लिए शुभ दिन माना जाता है। क्या होता है कि यह दिन खेतों की जुताई की प्रारंभ करने के लिए शुभ दिन माना जाता है और किसान इस दिन अपने खेत में ढाई चक्कर हल चलाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इस दिन को अच्छे भाग्य के प्रतीक के रूप में माना जाता है। अब नेक्स्ट त्यौहार देखते हैं रोहिणी। रोहिणी संभवतः झारखंड का पहला त्यौहार है जो कि बीज बोने का त्यौहार है। झारखंड के त्यौहार खेती बाड़ी से शुरू होते हैं और फसलों के कटने में समाप्त होते हैं, तो उस हिसाब से रोहिणी झारखंड का पहला त्यौहार है। इस त्यौहार के साथ कुछ त्यौहार और मनाए जाते हैं, जिसमें से चिटगोमहा, राजसवाला, अम्बावती, ये सब त्यौहार भी रोहिणी त्यौहार के साथ ही मनाए जाते हैं। इससे क्वेश्चन भी बना है कि रोहिणी बीज बोने का त्यौहार इनमें से कौन सा है, तो आंसर होगा रोहिणी। चलिए क्वेश्चंस भी देख लेते हैं जो जेएसएससी में पूछे गए हैं। साका कैलेंडर के अनुसार माघ महीने के पहले दिन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? सही आंसर है हल पुनहिया। ये झारखंड आरक्षी परीक्षा 2016 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हल पुनहिया को किस और नाम से जाना जाता है? अभी मैंने आपको बताया था, आंसर होगा अखैन जतरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा बीज बोने का त्यौहार है? सही आंसर है रोहिणी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। Thanks for watching.